Hello everyone, welcome to ECE GATE 2017। मैं हूं सुमित। अगर आप हमारे वीडियो लेक्चर्स के pdf नोट डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसे आप हमारे ब्लॉग एड्रेस से डाउनलोड कर सकते हैं। ब्लॉग की लिंक आपको यहाँ दिख रही होगी। इसी के साथ आप हमें facebook पेज पे भी लाइक कर सकते हैं। facebook पेज का एड्रेस ये रहा आपके सामने। ब्लॉग और facebook पेज की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन की हुई है, आप वहाँ से जाके लिंक को ओपन कर सकते हैं। In this lecture we will discuss ROM, read only memory. इससे पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था डिकोडर, इसके आगे हम इस लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ROM is used for permanent storage. यहाँ पे रोम का circuit डायग्राम शो किया हुआ है, आप देख सकते हैं हमने एक डिकोडर यूज़ किया हुआ है एंड और gate यूज़ किए हुए हैं। अब डिकोडर एंड और gate की हेल्प से हम रोम को कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं, इसके लिए हम एक एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो फंक्शन गिवन है, F one and F two. First function में मिन टर्म्स हमें गिवन है zero and three and second function में मिन टर्म्स हमें गिवन है जीरो वन एंड थ्री। अब इसे हमें डिकोडर एंड और gate की हेल्प से इम्प्लीमेंट करना है। तो यहाँ पे देखें हमारे पास जो मैक्सिमम मिन टर्म है वो है थ्री। तो इसके लिए हम एक टू क्रॉस फोर का डिकोडर यूज़ करेंगे। यहाँ पे हमारे पास टू इनपुट्स हैं एंड फोर आउटपुट्स हैं, which is zero one two and three. अब फर्स्ट फंक्शन को इम्प्लीमेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन में हमारे पास मिन टर्म है जीरो एंड थ्री, तो हम क्या करेंगे जीरो एंड थ्री आउटपुट को एक और gate से कनेक्ट करेंगे तो हमें यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन मिल जाएगा। इसी तरह से सेकंड फंक्शन को जनरेट करने के लिए हम क्या करेंगे, आउटपुट जीरो वन एंड थ्री को हम एक और gate से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमें फंक्शन टू इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो इस तरह से हम एक रोम को इम्प्लीमेंट करते हैं। So we can say ROM is combination of decoder and OR gate. इसी तरह से यहाँ पे हम देख सकते हैं हमने एक डिकोडर यूज़ किया एंड और gate यूज़ किया। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था decoder is array of AND gate and यहाँ पे हम array of OR gate use कर रहे हैं। So we can say ROM is array of AND gate and OR gate. Very important theoretical question यहाँ से पूछे जाते हैं। रोम से जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे gate में वो अक्सर पूछे जाते हैं साइज को लेके, साइज ऑफ रोम। यहाँ पे मैंने ब्लॉक डायग्राम में एक रोम को शो किया हुआ है। रोम का जो साइज होता है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में होता है इस तरह से, two to the power of N cross M. यहाँ पे जो हमारे पास एम है ये है हमारे पास डाटा लाइन और we can say output. And यहाँ पे आप देखें two to the power of N, two to the power of N, यहाँ पे जो एन है हमारे पास ये है हमारे पास एड्रेस लाइन।
इस ब्लॉक डायग्राम में हम देखें, जो प्रीवियस एग्जांपल हमने लिया था वहाँ पे हमारे पास टू फंक्शंस थे f1 and f2। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने m को लिया two and two to the power of n, n होती है हमारे पास एड्रेस लाइन। अब यहाँ पे आप देखें ये जो फर्स्ट नंबर है हमारे पास two to the power of n, ये हमारे पास रिप्रेजेंट करता है number of location in memory. And ये जो सेकंड नंबर है हमारे पास डाटा लाइन, ये हमें रिप्रेजेंट करता है स्टोरेज कैपेसिटी। वेरी इंपॉर्टेंट, जब भी gate में या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको ये जो ब्लॉक डायग्राम शो है यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाएंगे हम आगे डिस्कस करेंगे। एक एग्जांपल हम देख लेते हैं साइज ऑफ रोम के लिए। सपोज हमें एक रोम का साइज पता करना है फॉर वन किलो बाइट, तो हम किस तरह से करेंगे। यहाँ पे वन किलो, वन किलो को हम पहले लेंगे। वन किलो में होते हैं वन जीरो टू फोर बाइट, तो यहाँ पे हमने लिखा वन जीरो टू फोर। इसे हम दूसरे तरीके से लिख सकते हैं two to the power of ten. And यहाँ पे आप देखें two to the power of n से जब इसे हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे हमें एन की वैल्यू मिल रही है ten, that is address line. और यहाँ पे हमारे पास बाइट यूज़ किया हुआ है एंड हम जानते हैं एक बाइट में हमारे पास होते हैं एट बीट्स। तो यहाँ पे हमारे पास जो रोम का साइज मिलेगा वो मिलेगा two to the power of ten cross eight. तो इस तरह से हम रोम का साइज जो है पता करते हैं। कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं जिससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा ये। यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the size of ROM to implement full adder. अब हमें एक फुल एडर को इम्प्लीमेंट करना है, उसके लिए रोम का साइज क्या होगा। तो जैसा मैंने आपको बताया था फुल एडर में हमारे पास जो इनपुट्स होते हैं वो होते हैं थ्री इनपुट्स एंड हमें आउटपुट मिलते हैं sum and carry, that is two outputs. And sum के लिए जो हमारे पास मिन टर्म्स होते हैं वो होते हैं one two four seven and carry के लिए जो मिन टर्म्स होते हैं हमारे पास वो होते हैं थ्री फाइव सिक्स सेवन। अब इस तरह के क्वेश्चन को जब भी हमें सॉल्व करना होगा तो हम क्या करेंगे, हमें नंबर ऑफ एड्रेस लाइन की ज़रूरत पड़ेगी एंड डाटा लाइंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसे फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं, हमारी जो एड्रेस लाइन होती है ये इक्वल होती है नंबर ऑफ वेरिएबल्स के और we can say number of input के। अब इस एग्जांपल में हम देखें फुल एडर में तो हमारे पास नंबर ऑफ वेरिएबल्स हैं एक्स वाई एंड जेड। तो यहाँ पे हमारे पास थ्री वेरिएबल्स हैं और we can say three inputs हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एड्रेस लाइन हमें मिलेगी थ्री। इसी तरह से जो डाटा लाइन होती है वो रिप्रेजेंट करती है number of function to be implemented. हमारे पास जितने फंक्शन होंगे उतने हमारे पास डाटा लाइन मिलेंगी और we can say output हमारे पास जितने होंगे उतनी हमारे पास डाटा लाइन मिलेगी। तो इस एग्जांपल में हम देखें हमारे पास फंक्शन है एस एंड सी, तो यहाँ पे हमें टू फंक्शंस मिल रहे हैं एफ वन एंड एफ टू। तो यहाँ पे हमारे पास डाटा लाइन होगी टू एंड इस रोम का साइज होगा हमारे पास two to the power of three cross two.
तो इस तरह से हम किसी भी combinational circuit के लिए रोम का साइज़ फाइंड कर सकते हैं। कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं। उससे पहले मैं आपको रोम टेबल के बारे में बता देता हूँ। कुछ और क्वेश्चन पूछे जाते हैं किस तरह के, उसके लिए हमें रोम टेबल का जानना ज़रूरी है। प्रीवियस एग्जांपल में जो कि फुल एडर का था, उसके लिए अगर मैं रोम टेबल बनाऊँ, वहाँ पे हमारे पास इनपुट्स थे एक्स वाई एंड जेड जो कि तीन एड्रेस लाइन को रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो यहाँ पे मैंने एड्रेस लाइन लिखी A two A one and A zero and हमारे पास इनपुट होंगे from zero to seven and इसके लिए हमें करस्पॉन्डिंग आउटपुट्स मिलेंगे सम एंड कैरी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सम हमें मिलेगा two three and five and seven में एंड इसी तरह से हमें कैरी मिलती है three five six and seven minterms के लिए। तो यहाँ पे हमने एक रोम टेबल तैयार की। अब इस तरह के टेबल से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इस तरह से पूछे जाते हैं कि what is the data stored in fifth location. तो आपको क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि हमारे पास जो ये फुल एडर है इसमें फिफ्थ लोकेशन में जो डाटा स्टोर हो रहा है वो क्या है। तो इसे फाइंड करने के लिए हम रोम टेबल बनाएंगे एंड यहाँ पे हम देखेंगे हमारे पास फिफ्थ लोकेशन है ये, एंड यहाँ पे जो डाटा स्टोर हो रहा है वो स्टोर हो रहा है हमारे पास जीरो एंड वन। तो यहाँ पे हमारे पास आंसर होगा जीरो एंड वन। कुछ और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। हमारे पास यहाँ पे फंक्शंस गिवन है, थ्री फंक्शंस। फर्स्ट फंक्शन हमें गिवन है min term one and five plus min term three and fifteen. Second function हमें गिवन है A dash B dash C dash D dash plus A B C D. And third function हमें गिवन है A bar plus B C D. अब यहाँ पे हमें फाइंड करना है what is the size of ROM. तो साइज निकालने के लिए जैसा मैंने आपको बताया कि जो नंबर ऑफ वेरिएबल्स होते हैं, नंबर ऑफ इनपुट होते हैं, वो होती है हमारे पास एड्रेस लाइन। यहाँ पे हम देखें हमारे पास नंबर ऑफ वेरिएबल्स कितने होंगे। फर्स्ट फंक्शन में हम देखेंगे तो हमें जो मैक्सिमम मिन टर्म मिल रही है वो मिल रही है फिफ्टीन। तो यहाँ पे हमारे पास क्लियर है कि यहाँ पे फोर वेरिएबल यूज़ हो रहे होंगे, फोर इनपुट यूज़ हो रहे होंगे। तो यहाँ से हम एड्रेस लाइन फाइंड कर सकते हैं फोर। एंड जो डाटा लाइन होती है वो होती है हमारे पास फंक्शंस और we can say outputs. तो यहाँ पे हमारे पास तीन फंक्शन मिल रहे हैं, तो हमारे पास जो डाटा लाइन होगी वो होंगी थ्री। एंड इसके लिए हमारे पास रोम साइज होगा two to the power of four cross three. तो इस तरह से हम रोम का साइज फाइंड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास what is the data available in fifth location and ninth location. तो अब इसे किस तरह से हम फाइंड करते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया डाटा स्टोर्ड पता करने के लिए हम क्या करते हैं, जो लोकेशन हमें गिवन होती है उस लोकेशन में हम देखते हैं कि हमारे पास कौन कौन से डाटा हमें मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हमें फिफ्थ लोकेशन में देखना है, तो फर्स्ट फंक्शन में हम देखेंगे मिन टर्म हमारे पास फाइव है या फिर नहीं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारे पास मिन टर्म हमें फाइव मिल रहा है, तो फिफ्थ लोकेशन में एफ वन हमें मिलेगा वन। एंड इसी तरह से हम एफ टू में देखेंगे कि हमारे पास फाइव है या फिर नहीं। तो यहाँ पे हम इसे मिन टर्म में कन्वर्ट करेंगे तो मिन टर्म हमें मिल रहा है जीरो एंड फिफ्टीन। एंड यहाँ पे हम देखें हमारे पास फाइव नहीं मिल रहा है, तो फिफ्थ लोकेशन में एफ टू हमें मिलेगा जीरो।
इसी तरह से F3 के लिए हम देखेंगे तो यहाँ पे हम मिन टर्म जब निकालेंगे तो मिन टर्म हमें मिलेगी zero one two three four five six seven and fifteen. यहाँ पे आप देखें हमारे पास फाइव है, फिफ्थ लोकेशन में F3 हमें मिलेगा वन। तो इस तरह से हमारे पास जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा वन जीरो एंड वन। इसी तरह से नाइन्थ लोकेशन के लिए हम निकालेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइन्थ लोकेशन में F1, F2 and F3 तीनों नहीं है, तो यहाँ पे हमारे पास जो आंसर होगा वो होगा जीरो। एक और क्वेश्चन हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में दिया हुआ है what is the size of ROM required to implement four bit adder. यहाँ पे हमें फोर बीट एडर के लिए रोम का साइज पता करना है। तो जैसा आप जानते हैं फोर बीट एडर में हमारे पास जो नंबर ऑफ वेरिएबल्स होंगे वो होंगे एट। यहाँ पे नंबर ऑफ वेरिएबल्स आप देख सकते हैं X zero, X one, X two and X three, and इसे हम ऐड करेंगे Y zero, Y one, Y two and Y three. तो इस तरह से हमें नंबर ऑफ वेरिएबल्स मिल रहे हैं eight. So we can say number of address line is eight. और यहाँ पे हम जब डाटा लाइन देखेंगे that is output, तो यहाँ पे आप देखें जब हम x zero and Y zero को ऐड करेंगे तो हमें एक सम मिलेगा। एंड इसी तरह से जब हम x one and Y one को हम ऐड करेंगे तो हमें एक सम मिलेगा एस वन, एंड हमें एक कैरी भी मिल सकता है जो कि यहाँ पे फिफ्थ लोकेशन में एग्जिट कर सकता है। तो इसीलिए हमारे पास जो आउटपुट वेरिएबल होंगे वो होंगे फाइव। तो यहाँ पे हमारे पास जो डाटा लाइन निकल के आएंगी वो निकल के आएंगी फाइव। तो यहाँ पे हमें रोम साइज मिलेगा two to the power of eight cross five, that is two fifty six cross five. Very important, यहाँ पे हम अक्सर गलती करते हैं, यहाँ पे हमें लगता है कि हमारे पास जो आउटपुट है वो फोर वेरिएबल्स में मिल रहे हैं, तो यहाँ पे हम मार्क करके आते हैं टू फिफ्टी सिक्स क्रॉस फोर। एक और एग्जांपल हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमें इम्प्लीमेंट करना है एक मशीन जो कि टू बिट का स्क्वायर हमें देती है एंड उसके लिए हमें रोम का साइज पता करना है। तो टू बिट का स्क्वायर निकालने के लिए हमारे पास जो नंबर ऑफ इनपुट्स होंगे वो होंगे टू। यहाँ पे आप देख सकते हैं टू बिट्स के लिए हमें नंबर्स मिलेंगे two to the power of two that is four, which is zero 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 one one zero and one one. And जब इसका स्क्वायर निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं one one that is three, इसका जब हम स्क्वायर निकालते हैं तो हमें मिलता है नाइन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइन वन जीरो जीरो वन हमें मिल रहा है। अब यहाँ पे जो अक्सर गलती होती है वो क्या होती है कि हम क्वेश्चन को ठीक से पढ़ते नहीं है। यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन हो सकता है कि what is the minimum size of ROM required to implement this function. जब भी आपको मिनिमम साइज पूछा जाएगा तो आपको कोशिश करनी होगी कि यहाँ पे हम एक फंक्शन को एलिमिनेट कर सकें।
यहाँ पे अब जल्दबाजी में क्या करेंगे, आप देखेंगे कि हमारे पास टू इनपुट्स हैं तो हम रोम का साइज निकालेंगे two to the power of two cross हमारे पास फोर आउटपुट्स हैं तो हम इसे लिखेंगे two to the power of two cross four and option में ये मैच भी होगा जो कि हमारा गलत होगा। तो इसे सही करने के लिए हम क्या करेंगे, हमें क्या करना होगा, ये चारों जो हमारे पास नंबर्स हैं इनके स्क्वायर हमें लेने होंगे। जब चारों नंबर के हम स्क्वायर लेंगे तो हमें मिलेगा फर्स्ट नंबर जीरो जीरो का square zero and second number zero one का square one, that is zero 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 one and यहाँ पे हमारे पास थर्ड नंबर है one zero that is two, इसका स्क्वायर होता है हमारे पास फोर, जिसे हम फोर बिट में रिप्रेजेंट कर सकते हैं जीरो वन जीरो जीरो से। इसी तरह से थ्री का स्क्वायर हमें मिलेगा nine that is one zero zero one. अब यहाँ पे आप देखें जो हमारे पास एफ थ्री है, इस एफ थ्री में हमें चारों नंबर के लिए जीरो मिल रहा है, तो इसका मतलब है इस एफ थ्री को हम ग्राउंड कर सकते हैं, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है आउटपुट में। तो यहाँ पे ये जो फंक्शन है हमारे पास ये एलिमिनेट हो गया है। इसी तरह से आप देखेंगे यहाँ पे आप देखें एफ फोर को, एफ फोर में हमें मिल रहा है zero one zero one and यहाँ पे आप देखें एक्स जीरो, एक्स जीरो भी है हमारे पास zero one and zero one. तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर देंगे तो हमें एफ फोर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारे पास टू आउटपुट्स रिडंडेंट है, इसका मतलब हम इसे आसानी से एलिमिनेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो रोम की मिनिमम साइज की ज़रूरत होगी वो होगी two to the power of two cross two. अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है मिनिमम साइज तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारे पास two to the power of two cross four. तो फिलहाल इस लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपको ये अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.